नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Shukla आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप सभी को जानकारी देने वाला हूं कि aeps यानी आधार इनेबल पेमेंट सर्विस क्या है, आप आधार इनेबल पेमेंट सर्विस का लाभ कैसे प्राप्त कर सकते हैं। और वहीं दोस्तों, साथ ही इस वीडियो में यह भी आपको जानकारी देने वाला हूं कि जिन लोगों के बैंक खाते में ऑलरेडी आधार लिंक है लेकिन वो aeps service का लाभ नहीं ले पा रहे हैं, यानी वो जहाँ कहीं भी aeps के माध्यम से पैसा विड्रॉल करना चाहते हैं बायोमेट्रिक दे करके, तब वो पैसा नहीं निकाल पाते। तो दोस्तों, इसका क्या सोल्यूशन है, और साथ ही यह भी बताएंगे कि जिन लोगों का पैसा डीबीटी के माध्यम से उनके खाते में नहीं आ पा रहा है, चाहे वो पीएम किसान का पैसा हो या जो बच्चों का स्कॉलरशिप आना है या उनकी ड्रेस का पैसा आना है, और उनको लिख कर ये आ रहा है कि आपका आधार कार्ड आपके अकाउंट में लिंक नहीं है। तो दोस्तों, इस पूरे विषय पर कि आखिर इसका क्या सोल्यूशन है, आप किस तरह से यह डीबीटी का पैसा भी प्राप्त कर सकते हैं अपने खाते में, और जो लोग aeps का लाभ नहीं ले पा रहे हैं, यानी वो कहीं भी पैसे की जमा निकासी बाहर से नहीं कर पा रहे हैं, उन्हें बैंक ही जाना होता है, तब दोस्तों मैं आज के इस वीडियो में उन लोगों को भी सोल्यूशन देने वाला हूं, वो लोग भी aeps सेवा का लाभ ले पाएंगे। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले आप सभी लोगों से हमारी एक ही रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि aeps क्या है। तो दोस्तों, हम आपको बता देना चाहते हैं कि aeps यानी आधार इनेबल पेमेंट सर्विस होती है। दोस्तों, इसके नाम से ही आप समझ गए होंगे कि ये आधार बेस्ड ट्रांजैक्शंस आप इस माध्यम से कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप किसी भी लोकवाणी केंद्र या फिर बैंक के ग्राहक सेवा केंद्र के माध्यम से आप अपना आधार नंबर दे करके बिना बैंक जाए आप दस हज़ार रुपये प्रतिदिन के हिसाब से अपने खाते से आप विड्रॉल कर सकते हैं बायोमेट्रिक दे करके। तो दोस्तों, इसमें आपको बैंक जाने की आवश्यकता नहीं होती है, आप अपना बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं, आप कैश की डिपॉजिट भी वहीं से कर सकते हैं और कैश का विड्रॉल भी कर सकते हैं और आप मिनी स्टेटमेंट भी ले सकते हैं aeps service के माध्यम से। और दोस्तों, इसमें एक अच्छी चीज़ ये भी होती है कि आप इससे फंड ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। मान लीजिए आप किसी को पैसा भेजना चाहते हैं और वो मुंबई में रहते हैं और आप यहाँ से पैसा भेजना चाहते हैं, तो दोस्तों आपके खाते से आधार के माध्यम से और उनके आपको जिसको आपको पैसा भेजना है उनका भी आपको आधार नंबर लेना होगा और उनका वो आधार उनके बैंक अकाउंट में लिंक होना आवश्यक है। तो दोस्तों, जैसे ही आप यहाँ से फंड ट्रांसफ़र करेंगे, जस्ट एक सेकंड में उनके अकाउंट में यह पैसा क्रेडिट हो जाएगा आधार के माध्यम से। और दोस्तों, ये बिल्कुल फ्री होता है, इसमें आपको कोई भी कास्ट देने की आवश्यकता नहीं होती है। दोस्तों, आप फंड ट्रांसफ़र भी दस हज़ार रुपये प्रतिदिन कर सकते हैं किसी भी व्यक्ति के खाते में। तो दोस्तों, ये तो हो गई aeps क्या है और aeps सेवा से आप कौन-कौन से लाभ प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि यदि आपके खाते में aeps enable नहीं है, आप किसी भी लोकवाणी केंद्र या फिर बैंक के जो भी ग्राहक सेवा केंद्र होते हैं वहां पर जाकर के आप फिंगर दे करके आप कैश विड्रॉल करना चाहते हैं तो नहीं हो पाता है। या फिर मैंने आपको पहले ही बताया कि आपकी स्कॉलरशिप आनी है, कुछ भी आना है, तब वहाँ पर लिख कर आ जाता है कि आपका जो आधार है वो आपके बैंक अकाउंट में लिंक नहीं है। लेकिन एक्चुअली होता ऐसा नहीं है, आपका आधार कार्ड आपके बैंक अकाउंट में लिंक होता है।
मेरे बहुत सारे दोस्तों के कमेंट्स आते हैं कि सर मेरा आधार कार्ड लिंक है, फिर भी मेरा AEPS से ट्रांजैक्शन नहीं होता है, या फिर मेरा आधार कार्ड लिंक है और मुझे विद्यालय से फ़ोन आ रहे हैं कि आपका आधार कार्ड बैंक में लिंक नहीं है। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं कि ये समस्या आती है डेमोग्राफिक ऑथेंटिकेशन फेल होने की वजह से। दोस्तों डेमोग्राफिक ऑथेंटिकेशन फेल कैसे होता है इस पर मैं आपको बता देता हूँ कि दोस्तों जब आपका जो बैंक अकाउंट था उसका नेम, जो भी उसमें डिटेल है, यानी नेम, फादर नेम और आपकी जो डीओबी है जो बैंक अकाउंट में पड़ी हुई है, यदि आपने जब आधार बनवाया उसमें यदि सेम है, स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होना चाहिए, यदि स्पेलिंग मिस्टेक भी है तब भी आपका डेमोग्राफिक ऑथेंटिकेशन फेल हो जाएगा। दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं कि जैसा नाम आपके बैंक अकाउंट में है वैसा ही नाम और वैसे ही डीओबी आपके आधार कार्ड में दर्ज होना चाहिए। कहने का तात्पर्य यह है कि जब आपने आधार कार्ड जैसे ही बैंक में लिंक किया और उसमें आपकी जो आधार में डेट ऑफ बर्थ है वो कुछ अलग है, बैंक अकाउंट में आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो कुछ अलग है, तो दोस्तों वो एक्सेप्ट नहीं करता है। सिस्टम को ये लगता है, बैंक को ये लगता है कि ये कोई दूसरा व्यक्ति है जिसने अपना आधार कार्ड लगाया है और जिनका खाता है वो कोई दूसरा व्यक्ति है। इस वजह से आपके खाते का डेमोग्राफिक ऑथेंटिकेशन फेल हो जाता है। उसके लिए दोस्तों आपको ई के वाई सी करानी होगी, तभी आपको इन सभी सुविधाओं का लाभ मिल सकता है। दोस्तों डेमोग्राफिक ऑथेंटिकेशन फेल होने की वजह से आपका पीएम किसान का पैसा आने में मुश्किल हो सकती है, साथ ही साथ आपकी स्कॉलरशिप आने में दिक्कत हो सकती है, या फिर डीबीटी के माध्यम से जो भी आपको सब्सिडी मिलती है, चाहे वो खाद बीज की सब्सिडी हो या गैस सिलेंडर की सब्सिडी हो, वो भी आपके अकाउंट में क्रेडिट नहीं हो पाती हैं। तो दोस्तों इन सभी सुविधाओं का लाभ लेने के लिए आपको अपने बैंक जाना है। यदि उस बैंक में बायोमेट्रिक से ई के वाई सी हो रही है तब आपको वहाँ पर अपना आधार कार्ड ले जाना है और आप आधार कार्ड अपना नंबर देंगे उनको और वो आपका आधार नंबर सिस्टम में डाल करके बायोमेट्रिक पे आपको फिंगर देना होगा। जो बैंक की बायोमेट्रिक मशीन होगी उसमें आप फिंगर लगाएंगे और आपका ई के वाई सी कंप्लीट हो जाएगा। आपके अकाउंट का डेटा एज पर आधार हो जाएगा। कुल मिलाकर आपको अपनी सहमति देनी होती है कि जी हाँ, मैं अपना जो बैंक अकाउंट का डेटा है वो एज पर आधार कराना चाहता हूँ, जैसा आधार कार्ड में मेरे डेटा है वही डेटा मेरे बैंक अकाउंट में कर दिया जाए। जैसे ही ये डेटा कंप्लीट हो जाता है वैसे ही आप AEPS का भी लाभ ले सकते हैं। आपका जो पैसा रुका हुआ है वो भी आ जाएगा। अब वहाँ पर ये नहीं दिखाएगा कि आपका आधार कार्ड आपके बैंक अकाउंट में लिंक नहीं है। वहीं दोस्तों कुछ बैंकों में यह समस्या है कि वहाँ पर बायोमेट्रिक के माध्यम से ई के वाई सी नहीं हो पाता है। कहने का तात्पर्य यह है कि वहाँ पर अभी वो सॉफ्टवेयर उपलब्ध नहीं है कि वो आपका आधार नंबर डालें और आपका बायोमेट्रिक ले लें और आपका ई के वाई सी हो जाए। खासकर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो आर्यावर्त बैंक है उत्तर प्रदेश में, वहाँ पर ये व्यवस्था नहीं है, आपको बायोमेट्रिक के माध्यम से ई के वाई सी वहाँ पर नहीं हो पाती। तो दोस्तों उसके लिए एक दूसरा विकल्प है कि आपको अपने आधार कार्ड में अपना जो भी एक्टिव मोबाइल नंबर है वो लिंक कराना जरूरी है। जब आप अपने आधार कार्ड में अपना एक्टिव मोबाइल नंबर लिंक करा लेंगे उसके लिए आपको बैंक जाना है। दोस्तों बैंक में आपको ई के वाई सी का एक फॉर्म मिल जाएगा, उस फॉर्म को फिल करके आपको दे देना है। उसमें आपको एक सहमति देनी होती है कि जी हाँ, जैसा डेटा मेरे आधार कार्ड में है वही सेम डेटा मेरे बैंक अकाउंट में कर दिया जाए, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। दोस्तों वो आपके आधार कार्ड को दोबारा से जब आपके अकाउंट में लिंक करते हैं आपके जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी आता है जो आपने आधार कार्ड में डलवा रखा है, और उस ओटीपी को आपको वहाँ पर देना होता है काउंटर पर। जैसे ही आप बैंक के काउंटर पर वो ओटीपी आप जो सामने बैठे अधिकारी हैं उन्हें दे देंगे, वो सिस्टम में आपका ओटीपी डाल देंगे। कहने का तात्पर्य यह है कि आपकी सहमति उन्हें मिल जाएगी। यानी यू I D A I जो है वो समझता है कि जब आप ओटीपी दे रहे हैं बैंक को, तब आप ये सहमति दे रहे हैं कि जी हाँ, मैं अपना डेटा इस पर आधार कराना चाहता हूँ। और दोस्तों, जैसे ही ई के वाई सी कंप्लीट हो जाएगी, आपके खाते में A E P S service enable हो जाएगी। साथ ही साथ जिन भी स्कीम्स का पैसा आपको नहीं आ पा रहा था अभी तक, आपको जो मैसेज आता था कि आपका आधार कार्ड लिंक नहीं है, वो मैसेज आना बंद हो जाएगा। आई होप मित्रों आप लोग अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि aeps क्या होता है, aeps का लाभ आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं। वहीं यदि आपका खाता aeps डिसेबल है तब आप उसे aeps enable कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आपके बैंक में बायोमेट्रिक ई के वाई सी की व्यवस्था है तब आप वहां पर बैंक में जाकर के बायोमेट्रिक ई के वाई सी करा सकते हैं। आपको अपने आधार में मोबाइल नंबर लिंक कराने की आवश्यकता नहीं है। वहीं दोस्तों, यदि आपके बैंक में ये फैसिलिटी उपलब्ध नहीं है तब आपको नज़दीकी आधार सेंटर में जाकर के अपना जो भी एक्टिव मोबाइल नंबर है वो अपडेट करा लेना है और बैंक से आपको ई के वाई सी करवा लेनी है। दोस्तों, ई के वाई सी करवा लेने के बाद आप सभी सुविधाओं का लाभ ले पाएंगे। दोस्तों, कमेंट करके जरूर बताइएगा जानकारी आपको कैसी लगी। दोस्तों, यदि वीडियो आपके लिए जरा भी हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा क्योंकि आप बिल्कुल फ्री है। दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।